Hello friends, welcome back to the another video. तो दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं आरआरबी रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड का। अगर आप यहां पे फॉर्म अप्लाई कर रहे हैं असिस्टेंट लोको पायलट के लिए, एएलपी के लिए, और आपको फॉर्म में फोटोग्राफ एंड सिग्नेचर अपलोड करने में दिक्कत एंड प्रॉब्लम हो रहा है, या आपको ये समझ में नहीं आ रहा है कि आपको फ़ोटोग्राफ कैसे अपलोड करना है, सिग्नेचर कैसे अपलोड करना है, तो आज की वीडियो में आपको कंप्लीट जानकारी दिया जाएगा। साथ में आपको रिसाइज करके अपलोड करके भी दिखाया जाएगा। तो आप इस वीडियो को पूरा लास्ट तक वॉच करेंगे। इस वीडियो में आपको कंप्लीट जानकारी देने वाला हूँ। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मेरा आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है, चैनल में न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें। लाइक करना ना भूलें गाइस, लाइक ज़रूर कर दें क्योंकि आप लोगों के लिए मैं इतना मेहनत करता हूँ। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको गाइडलाइन ध्यान से रीड करना है कि आपको फोटोग्राफ अपलोड कैसे करना है। यहाँ पे आपको गाइडलाइन दिया गया है। सबसे पहले आप यहाँ पे जूम करेंगे तो आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा कि आपका जो फोटो होता है, फोटो का बैकग्राउंड आपको वाइट रखना है। अदर जो भी बैकग्राउंड होता है वो आपको नहीं रखना है। जो भी गाइडलाइन वो बोला गया है वही आपको फॉलो करना है। बैकग्राउंड आपका वाइट होना चाहिए और आपका जो फोटो का जो डायमेंशन होता है वो आपका रहना चाहिए 350 और 450 के बीच में। ये आप यहाँ पे 320 या 240 के बीच में आपको पिक्सल जो होता है वो आपको सेट करना है। यहाँ पे आपका जेपीजी फॉर्मेट में होना चाहिए और आपका फाइल का जो साइज़ होता है वो आपका 30 केबी से 70 केबी के बीच में होना चाहिए। अगर 30 केबी से 70 केबी के बीच में अगर नहीं है आपका फ़ोटो का फाइल का साइज़ तो आप वहाँ पे आपका फ़ोटो अपलोड नहीं होगा। इसके पश्चात देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपका जो फ़ोटो होता है वो आपको ना ही किसी मोबाइल से आपको खिंचाना है, ना ही आपको सेल्फी लेना है। आपको क्या करना है, अगर आप मोबाइल फ़ोन से अगर आप फ़ोटो क्लिक करवाते हैं या सेल्फी लेते हैं तो आपका जो फ़ोटो होता है वो आपका यहाँ पर रिजेक्ट कर दिया जाएगा बिना किसी रीज़न के। तो आपको क्या करना है, फ़ोटो आपको पासवर्ड साइड से खिंचवा लेना है किसी फ़ोटो शॉप से। इसके पश्चात देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपका जो फ़ोटो होता है वो आपका क्लियर होना चाहिए। कैंडिडेट को आपको क्या करना है, विदाउट यहाँ पे कैप, मतलब आपको टोपी वगैरह का यूज़ नहीं करना है और आपको डार्क जो ग्लास होता है, ब्लैक जो ग्लास होता है, चश्मा, उसका भी आपको यूज़ नहीं करना है। आपको यहाँ पे मेंशन किया गया है। आपका फेस होता है वो आपका यहाँ पे मास्क का भी यूज़ नहीं करना है। आपका हेयर जो होता है वो आपका जैसे सिंपल बनाते हैं वैसे आपका हेयर होना चाहिए। इसके पश्चात देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपका जो फेस होता है वो आपको यहाँ पे क्लियरली होना चाहिए। यहाँ पे मेंशन आपको किया गया है कि आपका जो फोटो होता है इसमें आपका क्लियरली यहाँ पे आपका जो आँख, कान, मुंह सारे आपका यहाँ पे क्लियर यहाँ पे आपका विजिबल होना चाहिए। ऐसे आपका कट नहीं जाना चाहिए, मतलब कि आपका कान होता है, ये आपका नाक होता है, वो आपका कटा हुआ नहीं होना चाहिए। इधर उधर आपका मतलब फ़ोटो कटा हुआ नहीं होना चाहिए, आपका फ़ोटो प्रॉपर होना चाहिए। तो ये गाइडलाइन में आपको यहाँ पे बोला गया है। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपका जो फ़ोटो होता है वो आपका यहाँ पे एक्स्ट्रा जो होता है वो आपका 12 कॉपी होना चाहिए।
इसका जो ऑफिशियल जो नोटिफिकेशन होता है, इसमें अगर आप ओपन करेंगे तो यहाँ पे आपको मेंशन किया गया है कि आपके पास जो फ़ोटो अपलोड करेंगे उसका जो 12 कॉपी आपको यहाँ पे क्या करना होगा, फ्यूचर यूज़ के लिए आपको यहाँ पे रखना होगा। और आपको ये मेंशन किया गया है कि आपको 12 कॉपी रखना ही रखना है। अगर आपके पास 12 कॉपी नहीं है तो उसको क्या करना है, आपको फ़ोटोशॉप से और भी क्या होता है उसका कॉपी आपको क्या करना है, प्रिंट आउट क्या करना है, निकलवा लेना है, या आपको शॉप से और भी जो फोटो होता है वो आपको यहाँ पर क्या करना है, प्रिंट आउट करवा लेना है। अब चलिए फ्रेंड्स, मैं आपको बताता हूँ कि आपका जो फोटो जो सैंपल होता है वो आपका कैसे होना चाहिए। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको व्यू सैंपल फोटो में आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपका जो सैंपल जो फोटो होता है वो आपको देखने को मिल जाएगा। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको फ़ोटो कुछ इस टाइप से यहाँ पे आपका होना चाहिए। राइट टिक आपका यहाँ पे मारा गया है, कुछ इस टाइप से आपका फ़ोटो होना चाहिए, ना कि आपको इस टाइप से फ़ोटो अपलोड करना है, ना कि इस टाइप से। मतलब आपका यहाँ पे देख सकते हैं, मैंने आपको पहले ही बताया है कि आपका कान नहीं कटा रहना चाहिए, ब्लैक चश्मा का यूज़ नहीं करना है, आपका जो हेयर होता है वो आपका प्रॉपर आपको बनाना है, जैसे आप बनाते हैं ऐसे आपका जो आपका हेयर होता है वो आपका नीचे नहीं आना चाहिए, आँख में आपका हेयर नहीं आना चाहिए। कुछ इस टाइप से आपको क्या करना है, आपका जो हेयर होता है वो आपका होना चाहिए। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपका ये फोटो सही है, पर यहाँ पे देख सकते हैं आपका यहाँ पे डार्क डार्क कुछ यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। ऐसे भी आपका फोटो नहीं होना चाहिए, ना ही आपका यहाँ पे कटा हुआ होना चाहिए, यहाँ पे आपका डार्क नहीं होना चाहिए, ना ही आपका कैफ में होना चाहिए। आधा फेस इस टाइप से बहुत सारे कैंडिडेट अपलोड कर देते हैं। तो आपको इस टाइप से आप क्या करना है, फोटोग्राफ अपलोड नहीं करना है। अगर आप ऐसे फोटोग्राफ अपलोड करते हैं तो आपका जो होता है बिना किसी रीज़न के आपका जो फोटो होता है वो आपका रिजेक्ट हो जाएगा। आपका जो फोटो होता है कुछ इस टाइप से होना चाहिए। देख सकते हैं यहाँ पे आपको बताया गया है कि आपका जो फोटो होता है कुछ इस टाइप से आपका यहाँ पे होना चाहिए। इसके पश्चात देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपका जो सिग्नेचर को भी यहाँ पे गाइडलाइन कुछ दिया गया है, इसको आपको फॉलो करना जरूरी है। सबसे पहले देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपका जो फोटो सिग्नेचर होता है वो आपको यहाँ पे वाइट पेपर लेना है। इसमें आपको क्या करना है, रनिंग लेटर का यूज़ करके आपको सिग्नेचर कर लेना है। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको ब्लैक, ब्लैक जो पेन होता है उसका ही इंक का यूज़ करना है और आपका जो फोटो का जो विड्थ और हाइट होता है वो आपको 50 और क्या करना है, आपको यहाँ पे 200 के बीच में रख लेना है। 500 और 200 के बीच में इसका विड्थ और हाइट आपको क्या करना है, रखना है। यहाँ पे डायमेंशन आपको बताया गया है कि आपको मैक्सिमम जो डायमेंशन होता है वो आपको 140 और 60 के बीच में होना चाहिए, या 500 या 200 के बीच में आपका डायमेंशन यहाँ पे रखना है। फाइल का जो साइज होता है वो आपका 30 के बी से 70 के बी के बीच में होना चाहिए। और यहाँ पे मैंने बताया है कि आपको रनिंग लेटर का यूज़ करके क्या करना है, आपको यहाँ पे सिग्नेचर कर लेना है। जैसे यहाँ पे आपको दिखाया गया है ऐसे ही सिग्नेचर क्या करना है, आपको कर लेना है। और ये सिग्नेचर आपको भूलना नहीं है फ्रेंड्स, आपको कहीं भी सिग्नेचर ये कराया जाएगा तो आपको वैसे ही सिग्नेचर करना होगा। तो रनिंग लेटर का यूज़ करके आपको क्या करना है, व्हाइट पेपर में आपको सिग्नेचर करना है ब्लैक इंक से। ब्लैक इंक से ही आपको क्या करना है, सिग्नेचर करना है, अदर किसी पेन का यूज़ नहीं करना है। अब चलिए फ्रेंड्स, जो मैंने यहाँ पे फोटोग्राफ और सिग्नेचर होता है इसको मैं आपको रिसाइज करके दिखाता हूँ, then यहाँ पे अपलोड करके भी दिखा देता हूँ। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे हम फोटोग्राफ और सिग्नेचर को रिसाइज करने के लिए हम एप्लीकेशन एक यहाँ पे डाउनलोड करेंगे जो कि आपको प्ले स्टोर में मिल जाएगा। सिंपली आप यहाँ पे फोटो रिसाइजर आपको सर्च कर लेना है, then यहाँ पे इस वाले एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लेना है अपने मोबाइल फ़ोन से। अगर आप लैपटॉप या पीसी का यूज़ करके अगर आप रिसाइज करना चाहते हैं तो रिसाइज कर सकते हैं। मैं बस यहाँ पे डेमो मात्र के लिए बता रहा हूँ कि आपको कैसे रिसाइज करना है, इसका विड्थ और हाइट आपको कैसे सेट करना है। ये एप्लीकेशन अच्छा है, अगर आप इसका यूज़ करके रिसाइज करना चाहेंगे तो आप रिसाइज कर सकते हैं, कोई भी दिक्कत या प्रॉब्लम आपका नहीं होने वाला है।
जैसे आप इस वाले एप्लीकेशन को ओपन कर लेंगे तो आपको इस प्रकार का इंटरफेस आपको देखने को मिल जाएगा। Then यहाँ पे आपको सेलेक्ट करना है उस वाले फोटो को जिस फोटो को आप अपलोड करना है। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको कुछ इस टाइप से क्या करना है, आपको फोटो सेलेक्ट करना है। फोटो देखना है कि आपका कटा हुआ नहीं होना चाहिए, जैसे कि आपका जो सर होता है वो आपका यहाँ पे पूरा यहाँ पे प्रॉपर आना चाहिए। सर आपका कटना नहीं चाहिए, ना ही आपका यहाँ पे किसी प्रकार का बॉडी जो पार्ट होता है वो आपको कटना नहीं चाहिए। कुछ इस टाइप से आपका जो फोटो होता है वो आपका होना चाहिए। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे मैं डेमो मात्र के लिए लिया हूँ फोटो, तो कुछ इस टाइप से क्या करना है, आपको फोटो ले लेना है। ध्यान रहे आपका जो फोटो होता है बैकग्राउंड आपको व्हाइट रखना है। इसके पश्चात आपको यहाँ पे रिसाइज करना है फोटो को। तो सिंपली आप यहाँ पे रिसाइज में क्लिक करेंगे और आपको रिसाइज कर लेना है अपना फोटो को। रिसाइज किए बिना आप फोटो को अपलोड नहीं कर सकते हैं, इसीलिए आपको रिसाइज करना बहुत ही जरूरी है। सबसे पहले आपको यहाँ पे आ जाना है रेजोल्यूशन एंड फाइल साइज में, यहाँ पे आपको कस्टम में क्लिक करना है। Then यहाँ पे आपको विड्थ और हाइट आपको क्या करना है, सेट करना है। यहाँ पे हमको बोला गया है विड्थ और हाइट यहाँ पे सेट करना है 350 और 450 के बीच में। साथ में फाइल का जो साइज होता है वो आपका हमारा रहना चाहिए 30 और 70 के के बीच में रहना चाहिए। तो सिंपल आप यहाँ पे विड्थ जो होता है वो आपको 350 यहाँ पे टाइप करना है। हाइट जो होता है वो आपको यहाँ पे 450 और इसका जो फाइल का जो साइज होता है वो आपको सिंपली क्या करना है, 70 के बी और मतलब 30 के बी से ज़्यादा होना चाहिए और 70 के बी से कम होना चाहिए। तो आप यहाँ पे 70 के बी में भी कन्वर्ट कर सकते हैं। तो सिंपली आप यहाँ पे कुछ इस टाइप से यहाँ पे टाइप कर देंगे। Then यहाँ पे आपको के बी में आप यहाँ पे टिक करेंगे, एम बी में आपको टिक नहीं करना है और आप यहाँ पे ओके में क्लिक कर देना है। फिर से यहाँ पे मैं बता रहा हूँ, ये इसका विड्थ है, ये इसका हाइट है, ये फाइल का साइज है। यहाँ पे आपको केबी में टिक करना है। Then यहाँ पे आपको ओके का बटन देखने को मिल जाएगा, ओके में आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपका जो होता है एक बार में ही आपका फोटो यहाँ पे रिसाइज हो जाएगा, कोई भी दिक्कत या प्रॉब्लम आपका नहीं होने वाला है। तो यहाँ पे मैं रिसाइज करके दिखा दिया हूँ, देख सकते हैं फ्रेंड्स कुछ इस टाइप से आपको यहाँ पे रिसाइज कर लेना है। इसका फाइल का जो साइज होता है वो थोड़ा बहुत कम या ज़्यादा होगा, इससे कोई भी दिक्कत या प्रॉब्लम आपका नहीं होना चाहिए। बस आपका 30 के बी से कम नहीं होना चाहिए फाइल का साइज। यहाँ पे विड्थ और हाइट हमारा जो होता है वो सेट हो चुका है। इसके पश्चात आपको यहाँ पे क्या करना है, गैलरी ऑप्शन में जाना है और आपको सेव कर लेना है इसको गैलरी में। तो यहाँ पे मैं सेव कर लिया है। ऐसे ही क्या करना है, आपको सिग्नेचर जो होता है वो आपको यहाँ पे ले लेना है। तो आपका जो भी सिग्नेचर होगा वो आप यहाँ पे लेंगे। यहाँ पे मैं डेमो मात्र के लिए एक सिग्नेचर ले लेता हूँ। आप देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे कुछ इस टाइप से आपका सिग्नेचर होना चाहिए। आपको ब्लैक इंक का यूज़ करके आपको सिग्नेचर कर लेना है कुछ इस टाइप से, जैसे यहाँ पे मैंने यूज़ किया है। रनिंग लेटर का यूज़ करके आपको यहाँ पे सिग्नेचर करना है, स्मॉल लेटर का यूज़ करके आपको सिग्नेचर करना है। कभी भी आप कैपिटल लेटर का यूज़ करके सिग्नेचर नहीं करेंगे। इसके पश्चात आपको इसको भी रिसाइज करना है। यहाँ पे आपको गैलरी आ जाना है, सिंपली यहाँ पे रिसाइज में आना है। Then यहाँ पे आपको रेजोल्यूशन में आ जाना है, फाइल साइज में। तो सिंपली आपको यहाँ पे रेजोल्यूशन एंड फाइल साइज में आना है। Then यहाँ पे आपको अनटिक कर लेना है इस वाले बॉक्स को। सबसे पहले इस वाले बॉक्स को अनटिक करेंगे। Then यहाँ पे आपको सेट करना है इसका विड्थ और हाइट। तो सिंपली आप यहाँ पे विड्थ और हाइट होता है वो आपको 500 और 200 के बीच में इसका विड्थ और हाइट होता है वो आपको सेट करना है। जैसे बोला गया है गाइडलाइन में वैसे ही आपको यहाँ पे फॉलो करके क्या करना है, इसका विड्थ और हाइट आपको सेट करना है। फाइल का जो साइज होता है वो आपको 30 के बी से क्या करना है, आपको यहाँ पे 70 के बी के बीच में कन्वर्ट करना है। तो आप सिंपल यहाँ पे 30 के बी से ज़्यादा भी कर सकते हैं। तो सिंपल आप यहाँ पे 50 के बी में भी कन्वर्ट कर लेंगे और आप यहाँ पे ओके में क्लिक कर लेंगे। जैसे यहाँ पे फोटो रिसाइज किया है वैसे ही आपको क्या करना है, सिग्नेचर को भी रिसाइज कर लेना है।
अब देखिए फ्रेंड्स, हमारा जो फोटोग्राफ और सिग्नेचर होता है वो हमारा रिसाइज हो चुका है। गैलरी ऑप्शन में जाना है और आपको बस टच करना है गैलरी में, ऑटोमेटिक आपका सेव हो जाएगा गैलरी में। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने आपको बताया है कि कैसे आपको रिसाइज करना है, ये अपने अकॉर्डिंग आपको सेट करना है। यहाँ पे मैं आपको डेमो के लिए बताया हूँ कि आपको ऐसे रिसाइज करना है। अब चलिए मैं आपको अपलोड करके दिखा रहा हूँ कैसे आपको फोटोग्राफ एंड सिग्नेचर को अपलोड करना। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे हम photograph and signature upload section में आ चुके हैं। सबसे पहले फोटो अपलोड करने के लिए आपको यहाँ पे ब्राउज में क्लिक करना होगा, फाइल को सेलेक्ट करना होगा और अपलोड करेंगे, आपका जो फोटो होता है यहाँ पे आपको अपलोड मिल जाएगा। ऐसे ही क्या करना है, सिग्नेचर को भी अपलोड कर देना है। सिग्नेचर को अपलोड करने के लिए इसमें भी आपको क्या करना है, ब्राउज में क्लिक करना है, फाइल को सेलेक्ट करना है और आपको अपलोड कर देना है। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे अगर आप विड्थ और हाइट आपका सही सेट नहीं होता है तो आपको क्या करना है, केवल ही केवल आपको यहाँ पे फाइल का जो साइज होता है वो आपको तीस के बी से पचास के बी के बीच में कन्वर्ट करके अपलोड कर देना है। कोई भी दिक्कत या प्रॉब्लम आपका नहीं होने वाला है। तो इस प्रकार जानकारी है। I hope आपको जानकारी पसंद आया होगा, वीडियो पसंद आया होगा। इस वीडियो में मैंने आपको कंप्लीट जानकारी देने की कोशिश किया है कि कैसे आप यहाँ पे रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड में आप यहाँ पे असिस्टेंट लोको पायलट का फॉर्म अप्लाई कर रहे हैं तो आपको फोटोग्राफ एंड सिग्नेचर कैसे अपलोड करना है, पूरी जानकारी मैंने आपको देने की कोशिश किया है। जानकारी अगर आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक सब्सक्राइब शेयर करेंगे ऐसे ही अपडेट पाने के लिए।